नमस्कार, आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर भव्य एम आशा एप्लीकेशन को हमने ओपन किया हुआ है। यदि आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रहा है, यानी कि bhavya m Asha app अगर आपके मोबाइल में जो है वो इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए कैसे आप अपने मोबाइल में उसको इंस्टॉल करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि प्रॉब्लम आ रहा है कि इंस्टॉल नहीं हो रहा है। काफ़ी सारे कमेंट्स आए हैं कि ये एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल नहीं हो रहे हैं। तो चलिए हम बताते हैं आपको कैसे ये इंस्टॉल होगा ये एप्लीकेशन। तो फिलहाल हमारे मोबाइल में जो ये ऐप है इसको हम यहाँ से डिलीट करेंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे कि ये ऐप कैसे इंस्टॉल होता है। अब हमने जहाँ से डाउनलोड करके रखा है इस ऐप को, हम वहाँ पे जाएंगे, क्रोम ब्राउज़र में गए हम, यहाँ पे देखिए इस एप्लीकेशन पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें दिखेगा इंस्टॉल का ऑप्शन। सिंपली से इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाता है कुछ इस तरह का। तो यहाँ पर आपको सिंपली से क्या करना है, आपको सिंपली से यहाँ जो मोर डिटेल्स है उस पर क्लिक करना है। मोर डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंस्टॉल एनीवे पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इंस्टॉल एनीवे पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। अब ओपन पे क्लिक करके इस एप्लीकेशन को आप ओपन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बिहार सरकार, इस तरह से आप सारी परमिशंस जो है इसको जो है अलाउ कर देंगे। इस तरह से इस ऑप्शन को इनेबल करने के बाद, इस तरह से सारे परमिशन अलाउ करने के बाद ये ऐप आपके मोबाइल में फाइनली जो है ओपन हो जाएगा। इस तरह से आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। यूज़र नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे। यूज़र नेम पहले वाला ही है, बाकी पासवर्ड जो है आपका अलग हो सकता है। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करके जो है आप इस bhavya m Asha app में लॉगिन करके सारा काम कर सकते हैं। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए bhavya m Asha app के बारे में तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। धन्यवाद।